राम राम सुभी भाई वे नोको और आज एक तड़ी बूटी के बारे में आप सब को जानकारी दे रहे हैं यह है कड़ी पत्ता स्वागत आप सब का मेरे दीव शिवी युगा इरुवेदा चैनल पर यह कड़ी पत्ता इसको मीठाने इम भी बोलते हैं तो आज यह पेड के च्छटाई की है तो इसलिए हम इसको पूरा पूरा ओपर ले आए हैं उठा के अपने सब को पैचान है कड़ी पत्ते की क्योंकि घाने में भी यूज करते हैं लिए लिए कडिपते का सब को पता है ये क्या क्या काम आता है देखिए बोजन का सवातो बढ़ाता ही है पाचनतंत्र को ठीक रखता है और ये कहां पाया जाता है? पूरे भारत में पाए जाता है इसमें क्या-क्या उस दिये गुन है ये चर्बी गटाता है घने बाल करता है चेरे को साफ करता है मदु में ठीक करता है और जो पेट के कीडे हैं करमी नासक है भूख का न लगना जिसको भूख नि लगती हो तो इसके प्रियोग से बुख लगनी शरू हो जाएगी जो पेट सम्मंदी जो बिमारिया है व्यादिया होगे ठीक होती है इसको इसके पत्ते को खुबाल कर चान कर पिए इससे सौंद्रिये परसादन हमारे जो सौंद्रिये आते हैं बनते हैं उसमें भी प्रियोग करते हैं पत्यों को पिश कर पेस्ट बना कर, चेरे और पूरे स स्रीर पर माललिस करें मुहा से फोड़े फुनसी जहीया दूर होती है अर जो इसके फुल आते हैं छुट छुटे अपले गरीन कलर के होती है 앞 हुले थोड़े से रेड से काले हो जाते हैं अभी इसमा आए नहीं है उस विजों का कोई और मुझे मिलेगा तब मैं वीडियो बना दूंगी तो आज तो आप ऐसे देखें तो उसके जो फल हैं उनको पीश कर पाउडर बना लें एक एक चमस सुबह श्याम लेने से जो रक्त दोस खून में जो बिमार यहां दोस आ जाते विए दूर होते हैं तवचा के रोग दूर और आंतरिक कांती बढ़ती है अंदर की सुंदरता बढ़ेगी तो हमारी तवचा में अपने आप सुंदरता आ जाएगी और इसका मदुमे के लिए कड़ी पत्ते को कूट कर पाउडर बना ले इसको सुखा लें जैसे अब मैंने ये इदर इसके पत्ते में सारे इकठे कर लूँगी और इनको सुखा कर पाउडर बना कर अपने डिपे में बर लूँगी तो तीन या चार गराम पाउडर का सुबह श्याम सेवन करें मदुमे के लिए खास इसके पत्तों को सुखा लें पाउडर करें और सुबह श्याम तीन या चार गराम पाउडर सुबह श्याम सेवन करें मदुमे के लिए सुगर के लिए डायबिटीज के लिए और योग प्रनायाम जरूर करें कम से कम 45 मिनट इसका यूज करते हैं तो योग प्रनायाम जरूर करें इसकी लुगदी बना कर चेरे पर रगड़ें पीट में कीड़े हो जाते हैं वो भी मर जाते हैं तो ये था हमारा आज का ओस दिये पोदा कड़ी पत्ता मीठा नेम तुवासा करती हूँ कि सभी भाई बैनों पूने अच्छे से जानकारी मिलगी होगी तो फिर मिलते हैं किसी और जड़ी बुटी के साथ तो तब तक के लिए दें इजाजत सबको ओम राम राम जै राम जी की